जी हेलो दोस्तों, मैं हूं Qamar Cheema और दोस्तों मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर गुलफाम बागूर साहब। आप एक्सट्रीम कॉमर्स इंक्यूबेशन नेटवर्क को हेड कर रहे हैं, लीड कर रहे हैं और मैं वाकई जानना चाहता था pakistan में जो स्टार्टअप्स हैं उनकी क्या वैल्यू है और pakistan में किस तरह स्टार्टअप्स आ रहे हैं या ई कॉमर्स की pakistan में क्या पोजीशन है। तो मैंने डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट की, पहले इनका ताल्लुक एकेडमिया से था, अब इनका ताल्लुक इंडस्ट्री से है। डॉक्टर साहब सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया,
ऑनर्ड।
Thank you. अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि ये जो ई कॉमर्स है या जो फ्रीलांसिंग है, इसका खासतौर पे pakistan में क्या स्कोप है? एक तो थोड़ा हमें इंटरनेशनल रेफरेंस से भी बता दें, लेकिन pakistan में इसका क्या स्कोप है? और हम समझते हैं सिक्सटी फाइव परसेंट pakistan की यूथ है, इसको हम इंगेज कर सकते हैं, सक इन कर सकते हैं इस बिजनेस में। आप इसको एज एन एक्सपर्ट, क्योंकि आप यूनिवर्सिटी में भी पढ़ाते रहे हैं और अभी आप अपना काम भी कर रहे हैं, तो काइंडली जरा हमारे व्यूअर्स को इस हवाले में pakistan के रेफरेंस से बताइएगा।
जी बिल्कुल, देखें pakistan में जब हम बात करते हैं फ्रीलांसिंग की या ई कॉमर्स की, तो ई कॉमर्स तो अभी हमारा two percent of the trade है टोटल, और जो फ्रीलांसिंग है उसमें विद इन pakistan तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी कुछ ऐसी है नहीं कि ऐसी कंपनीज हों जो फ्रीलांसिंग के ऊपर करती हों। तो डेफिनेटली जो ग्लोबल अपॉर्चुनिटी होगी उसको पाकिस्तानी यूथ अगर टैप कर सकती है तो वो उसके लिए अपॉर्चुनिटी होगी। तो इसके लिए ये देखना बड़ा ज़रूरी है कि ग्लोबली अपॉर्चुनिटी है या नहीं है। As per the World Economic Forum, before COVID, uh, as per one of the report, uh, it was that by twenty twenty-five there will be more freelancing as compared to traditional jobs. So either online or otherwise. So अगर आप ये देखेंगे तो fifty percent of the employment जो है वो तो हो जाएगी फ्रीलांसिंग पे ग्लोबली। तो future of work place change हो रहा है, इस वजह से ग्लोबली जो हैं ट्रेडिशनल जॉब्स श्रिंक हो रही हैं और फ्रीलांसिंग पे अपॉर्चुनिटीज बढ़ रही हैं। अच्छा, pakistan में because of the multiple reasons, क्योंकि वो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस और बाकी जो हमारे सोशो इकोनॉमिक कुछ ऐसे इंडिकेटर हैं जिसकी वजह से चैलेंजेस बढ़ रहे हैं, तो बच्चों के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि वो ऑनलाइन अर्निंग्स जो हैं वो कर सकें, और इसी वजह से वो ऑनलाइन अर्निंग्स कर भी रहे हैं। और pakistan फोर्थ नंबर पे है and we are touching number three in the freelancing. उसमें भी पिछले तकरीबन चार साल से अगर हम देखें, चार पाँच साल से, तो जो ई कॉमर्स है उसके अंदर हमने एक्सपोनेंशियली ग्रो किया, और शायद ये जो नंबर हमारा नंबर फोर पे है और आगे जाके बड़ी जल्दी हम नंबर थ्री पे चल जाएंगे। As per one of very close friends के president साहब ने ये कह चुके हैं कि we are number three, लेकिन क्योंकि मेरे पास डाटा या कुछ ऐसी रिपोर्ट्स ऑफिशियली नहीं है तो we I am not saying this thing. तो वो ई कॉमर्स की वजह से भी फ्रीलांसिंग में हम जैसे फाइवर है या अपवर्क है, उसमें अमेजोन में नंबर वन पे आ गए।
तो उसकी वजह से भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट हुआ है, जिसमें ओवरऑल फ्रीलांसिंग में भी हम लोग जो है ग्रो कर।
अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि pakistan में जो I T sector है इसमें अपॉर्चुनिटीज को हासिल करना कितना मुश्किल है, और क्या I T normally हम कहते हैं कि बड़ा मतलब बड़ा है, लेकिन बहुत सारे लोग इस सिस्टम से भी बाहर भी हैं, लोगों को भी पता भी नहीं है। pakistan अभी उस तरह जिस तरह इंडिया I T में बहुत आगे है, तो pakistan पीछे, आप इसको किस तरह देखते हैं?
देखिए, वो if I am not wrong, India की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो I T की, वो सऊदीया की ऑयल एक्सपोर्ट से बढ़ चुकी है, और वो uh, मतलब उसने बहुत एक्सपोनेंशियली ग्रो किया, and there the reasons behind it. क्योंकि अगर आप इंडिया को देखें ना, तो इंडिया के अंदर I T के अंदर पूरा इकोसिस्टम डेवलप हुआ, जो अब आके समहाउ pakistan में ई कॉमर्स के अंदर इन वन वे अनदर जो है डेवलप हो रहा है। सो uh, pakistan के अंदर कुछ चैलेंजेस हैं। As per as per the PASHA, जो हमारा सॉफ्टवेयर हाउस एसोसिएशन है, uh, हर साल twenty five thousand I T graduates जो हैं वो ग्रेजुएशन करते हैं। उन ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में से टेन परसेंट जो हैं वो बाहर चले जाते हैं। टेन परसेंट ऐसे लोग हैं जो ऑर्गेनाइजेशन जिनको हायर कर लेती हैं and they consider them as a good resource. बाकी जो एटी परसेंट हैं वो ऐसी वर्क फोर्स नहीं है जिसको सॉफ्टवेयर हाउसेज जो हैं वो ये कहें कि हाँ कि उनको हायर किया जा सकता है। तो what I am saying is कि out of twenty five thousand सिर्फ फाइव थाउजेंड ऐसे लोग हैं जो एम्प्लॉयबल हैं। ट्वेंटी थाउजेंड वर्क फोर्स जो I T की है वो उनकी एम्प्लॉयबिलिटी चैलेंज है। आ, अच्छा, क्या जॉब्स अपॉर्चुनिटीज कम है जिसकी वजह से कंपटीशन ज़्यादा है? ऐसा नहीं है। Total per annum job opportunities I T sector में एक लाख हैं pakistan. तो जस्ट इमेजिन एक लाख हैं, उसका वन फोर्थ प्रोड्यूस कर रहे हैं, उस वन फोर्थ का भी एटी परसेंट जो है वो ऐसा नहीं है जिसको इंडस्ट्री कह सके कि हाँ ये है। सो एक्चुअली uh, वो जो एकेडमिया और इंडस्ट्री है ना उसमें गैप बहुत बड़ा, और जो दोनों पार्टीज हैं वो साइलोज के अंदर जो हैं वो काम कर रही हैं। और कहा बहुत ज़्यादा गया है कि वो नेक्सस क्रिएट हो, वो एकेडमिया इंडस्ट्री लिंकेजेस हों, लेकिन समहाउ वो क्रिएट हो नहीं सका। तो अपॉर्चुनिटी is much bigger और वो बढ़ रही है। मैंने चीमा साहब two years back K P I T B की जो स्ट्रैटेजीज है उन्होंने कहा था हमें रीवैम्प करके दें, और हमें ऐसा करें जैसे पंजाब में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड काम कर रहा है तो हम के पी I T में में करना चाहते हैं, और आप हमें बताएं गवर्नमेंट लेवल पे कि कितनी इन्वेस्टमेंट्स लगेगी, कितने बिलियन रुपीस चाहिए और कौन सा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, हम तमाम प्रोवाइड कर लेंगे। अच्छा, टू my amaze, जो मुझे सर तक नहीं पता था, I move to different part of the K P K plus Islamabad, Lahore, Karachi, and I talk with many guys.
नाइन्टी परसेंट फैक्टर जो था वो Human Resource था। और सॉफ्टवेयर हाउसेज ने कहा कि अगर आप हमें केपी में अच्छी Human Resource दे दें तो नॉलेज पार्क हम खुद बना लेंगे, सॉफ्टवेयर हाउसेज हम खुद बना लेंगे, फैसिलिटेशन हम खुद कर लेंगे और हमें किसी गवर्नमेंट की सपोर्ट की नहीं ज़रूरत। लेकिन अगर आप वो हमें Human Resource अच्छी नहीं प्रोवाइड करते तो फिर हमारे लिए चैलेंज है, नो मैटर what आप कितनी इन्वेस्टमेंट करें या हम करें, वो इंडिफरेंट रहेगा।
बिल्कुल ठीक है। तो डॉक्टर साहब, आप क्या देखते हैं इस सारी सिचुएशन जो आपने मेंशन की है, pakistan में स्टार्टअप्स का स्कोप क्या है, फ्यूचर क्या है फिर? मतलब इंडिया में तो हम देख रहे थे वहां पे आ, मतलब जो एक एक अरब डॉलर का स्टार्टअप आ रहा है वहां पे, ठीक है, यूनिकॉर्न जिन्हें आप कहते हैं, एक एक अरब डॉलर का आ रहा है।
यूनिकॉर्न्स बन रहे हैं।
मैं देख रहा था रिसेंटली कोई three thirty two billion dollar in terms of unicorn investment आई है और मेरे ख्याल है दुनिया की थर्ड लार्जेस्ट डेस्टिनेशन है in terms of unicorn after U S, China and then India. तो आप pakistan में क्या देखते हैं स्टार्टअप्स का फ्यूचर, जो आपने फैक्टर्स बताए हैं इसकी शक्ल में, and then the future outlook क्या स्टेट की?
अच्छा, वो चीमा साहब, हमारे हमें ना वो I T के इकोसिस्टम को अलहदा अंडरस्टैंड करना है, कॉमर्स के इकोसिस्टम को अलहदा अंडरस्टैंड करना है और फिर स्टार्टअप के इकोसिस्टम को अलहदा अंडरस्टैंड करना है। अगर आप मौका दें तो मैं तीनों को जो है ना वो लेता हुआ चला जाता हूँ।
यस,
पहले बात कर लेते हैं बेशक स्टार्टअप से, स्टार्टअप इकोसिस्टम से। देखिए, अगर इंडिया में हुआ है ना ये जो पहला यूनिकॉर्न बना है तो वो पहले चार पाँच साल पहले बना है और अब देखें कि उसके बाद एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हुई है। पहले इंडिया में भी नहीं थे, लेकिन वो जो आपके पास जो जो स्टार्टअप्स बनते हैं ना, ऐसे स्टार्टअप जो यूनिकॉर्न बने, उनसे पहले एक सीडिंग ग्राउंड तैयार होता है। जो वो जो ब्रीडिंग ग्राउंड तैयार होता है उसके ऊपर छोटी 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 एस एम ईज डेवलप होती हैं और उन एस एम ईज की वजह से एक नेटवर्क एस एम ईज का डेवलप होता है और उसके अंदर से फिर ये पॉसिबिलिटीज निकलती हैं कि इनमें से कोई यूनिकॉर्न निकल सकता है या नहीं निकल सकता। वरना अगर ऐसा ना होता तो शायद आज से दस साल पहले, पंद्रह साल पहले, बीस साल पहले कोई एक एक यूनिकॉर्न निकल रहा होता। तो पहले वो इकोसिस्टम डेवलप होता है। आ, pakistan के अंदर unfortunately I will not criticize, they are doing a wonderful job, लेकिन हमारे पास तीन किस्म के इंक्यूबेशन नेटवर्क्स आए। आ, पहला एन आई सी आया जिसको इग्नाइट ने फंडिंग दी, नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर। दूसरा जो आया वो टेक्नोलॉजी इंक्यूबेशन सेंटर्स आए जिनको ये प्लान नाइन, ये के पी I T B ने या पी I T B ने या इन्होंने फंडिंग्स दी। और जो तीसरा था वो बिक्स था, बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर्स, जिनको एच ई सी ने फंडिंग्स दी। इसके अलावा बहुत लिमिटेड जो हैं वो प्राइवेट इंक्यूबेशन सेंटर्स जो हैं वो आए। अब आके पहली दफ़ा एक्सट्रीम कॉमर्स ने ई कॉमर्स इंक्यूबेशन नेटवर्क वो बनाया प्राइवेट पहला, जो कि pakistan का लार्जेस्ट इंक्यूबेशन नेटवर्क है। अच्छा, उसमें है ये क्योंकि ग्राउंड मौजूद नहीं था, और हम लोग ने पहले दिन ही आके यूनिकॉर्न बनाने की कोशिश की तो वो वर्केबल नहीं था, क्योंकि जो स्टार्टअप का इकोसिस्टम अगर नेशनल लेवल पे मौजूद हो, उसके अंदर से बेस्ट स्टार्टअप्स निकलेंगे तो वो फिर जो है यूनिकॉर्न्स बनेंगे। तो हर ऑर्गेनाइजेशन ने एक ऐसे इनोवेटिव प्रोडक्ट बनाने की कोशिश की जो कि वाव फैक्टर क्रिएट करे, और हम इन्फ्लुएंस थे सिलिकॉन वैली से और अभी भी इन्फ्लुएंस्ड हैं सिलिकॉन वैली, लेकिन हमारे पास वो सप्लाई चेन ही नहीं है, वो कंज्यूमर मार्केट ही नहीं है, वो इकोसिस्टम ही नहीं है। इस वजह से वो जो ऐसा आइडिया अगर क्लिक भी होता है तो या तो वो सिलिकॉन वैली चला जाता है या हमारा वो इंक्यूबेटी सिलिकॉन वैली चला जाता है, और इनोवेटिव आइडिया आइसोलेशन के अंदर मोस्टली वर्केबल नहीं होता। इस वजह से नॉर्मली टू थ्री परसेंट जो सक्सेस रेशो है वो भी नहीं रहता। जबकि अगर मैं आपको बात बताऊं कि ये जो ई कॉमर्स का इंक्यूबेशन सिस्टम है एक्सट्रीम कॉमर्स का, इन्होंने क्या किया। अच्छा, जो बाकी इंक्यूबेशन सिस्टम्स हैं उनकी success ratio three to four percent है, वो ग्लोबली भी इतनी है। हमारा जो इंक्यूबेशन सिस्टम है एक्सट्रीम कॉमर्स का, उसकी सक्सेस रेशो वो लोग जो छः महीने गुजारते हैं उनकी eighty two point five percent थी एज पर the study जो हमने लास्ट ईयर एंड में किया। That was very big number अगर हम उसको ग्लोबली भी देखें और नेशनली भी देखें। अच्छा, नॉर्मली जो इंक्यूबेशन सिस्टम है उनका जो टाइम ड्यूरेशन है वो थ्री टू फोर इयर्स होता है, आइडियली फोर इयर्स होता है, थ्री होता है। हम ये बात कर रहे हैं सिक्स मंथ्स की। तो जैसे जैसे ड्यूरेशन एक इंक्यूबेटी का इंक्यूबेशन में बढ़ रहा है तो आ, उसकी जो सक्सेस के चांसेस वो बढ़ रहे हैं। तो डिफरेंस क्या था, हम लोगों ने कहा आपने कोई इनोवेटिव प्रोजेक्ट नहीं बनाना, आपने बिजनेस को इमिटेट करना है, जो आपके साथ वाला काम कर रहा है आपने भी वही काम करना है। और जब हमने वर्टिकल बनाया तो हमने ये नहीं कहा कि आप अपनी मर्जी के बिजनेस लेके आएंगे, कि किसी की मर्जी आए तो वो मीडिया के अंदर लेके आ रहा है, किसी की मर्जी आए तो वो आ, उसमें लेके आ रहा है टूरिज्म के अंदर एंड मेडिकल में एंड एजुकेशन में। हमने कहा जी आप तमाम लोग ई कॉमर्स में काम कर रहे हैं, तो जितने भी लोग ई कॉमर्स में आएंगे वो हमारे पास बैठेंगे, उसके अलावा कोई नहीं बैठेगा। तो इम्पैक्ट क्या क्रिएट हुआ कि तमाम लोग एक दूसरे के लिए सोर्स ऑफ लर्निंग हो गए, सोर्स ऑफ अर्निंग हो गए। जब जिसकी टीम बनती थी उसको Human Resource वहां से मिल जाती थी, जो नया आता था उसको अपने सीनियर्स मिलते थे, सीनियर्स और जूनियर्स आपस में कोलैबोरेट करते थे, पार्टनरशिप्स होती थी और वो बिजनेसेस जो हैं वो बनने शुरू हो गए, जो लर्निंग्स हैं वो डेवलप होती थी। तो मैं उसको कहता हूँ कि it is a nano Silicon Valley in Pakistan, जिसकी वजह से अगर आप देखें तो हमारा जो इम्पैक्ट है टोटल वो four hundred million U S dollar से ऊपर जा चुका है, जो सिर्फ और सिर्फ एक्सट्रीम कॉमर्स ने जो एक इकोसिस्टम डेवलप किया उसका जो इम्पैक्ट। तो हम लोग आइडिया की जगह बिजनेस पे फोकस करते थे, इंटरनेशनल फंडिंग की जगह पार्टनर्स पे फोकस करते हैं, और इसी तरीके से हम बिजनेस एक्विजिशन पे फोकस करते हैं रादर देन कि हमारे पास सीड फंडिंग्स आएँ या वेंचर कैपिटलिस्ट आए।
बिल्कुल ठीक है। तो अब आप ये बताएं कि ये जो इंक्यूबेटर्स होते हैं ये कितनी किस्म के हैं pakistan में और ये किस तरह काम कर रहे हैं? ज़रा थोड़ा सा हमें, क्योंकि ये थोड़ा टेक्निकल सब्जेक्ट भी है, लेकिन ज़्यादातर क्योंकि हमें हमारे शो को यूथ देखती है तो उनको ज़रा इस चीज़ का बेहतर पता भी होगा and they will learn try to understand Pakistan को समझ भी आएगी।
अच्छा, मैं डिवाइड करता हूँ पांच कैटेगरीज के अंदर आ, हमारे जो इकोसिस्टम्स हैं pakistan में। एक है नेशनल इंक्यूबेशन सिस्टम्स, जो पहले पांच थे प्रोविंशियल कैपिटल्स में और इस्लामाबाद में, और उनको फंडिंग आती है इग्नाइट की, जो पहले I C T R and D fund था। अच्छा, इनके पास ह्यूज फंडिंग है, ये कम कंपनीज को करते हैं, लेकिन अगेन जैसे मैंने कहा ना कि वो जो फोकस्ड है वो ये है कि कोई भी एक ऐसा स्टार्टअप ने टेक ऑफ कर लिया तो वो पूरी की पूरी इन्वेस्टमेंट्स को जो है वो ट्रेड ऑफ कर देगा। तो वो उस फोकस के साथ करें। बहुत हाईली इंटेलेक्चुअल टीम्स मौजूद हैं, फोकस भी कर रही हैं, काम भी कर रही हैं और they are doing a very great job। लेकिन उनका भी ये चैलेंज है कि जो इनपुट है, जो ऐसा क्रीम नहीं आ रही, वो पूरे pakistan से हंट करते हैं लेकिन अच्छे रिसोर्सेज नहीं आ रहे। अच्छा, दूसरी जो फंडिंग है वो टेक्नोलॉजी इंक्यूबेशन सेंटर्स की है, जिनको प्रोविंशियल गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है, और वो भी I T के अंदर नॉर्मली स्टार्टअप्स करते हैं। लेकिन उस I T में भी उन्होंने I T में फोकस करने की जगह हर वो बिजनेस जिसके अंदर कहीं वेबसाइट, कहीं I T, कहीं आउटरीच आती थी, तो उन्होंने उनको इनवाइट करने लग गया। अब है ये कि अब फॉर एग्जांपल बीस का कोहोर्ट आता है और बीस लोगों के आइडियाज़ होते हैं, तो हर किसी का आइडिया दूसरे से डिफरेंट होता है। तो आप उसको स्टार्टअप के ऊपर तो ट्रेनिंग्स दे देते हैं, लेकिन उस स्पेसिफिक आइडिया में हर एक स्टार्टअप के लिए एक एक्सपर्ट का होना और मुसलसल उसके साथ रहना वो पॉसिबल नहीं है। तो इस वजह से थोड़े से सक्सेस के चांसेस जो हैं कम होते हैं। तीसरा, अराउंड थर्टी सिक्स ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिन्होंने बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर्स बनाए हैं और उनको जो फंडिंग है वो एच ई सी के थ्रू होती है। उसमें भी उनके पास एक बहुत बड़ी Human Resource मौजूद है। लेकिन अगर आप मुझसे पूछें जो मेरी लर्निंग्स हैं, आइडियाज़ हैं और जो मेरे एक्सपीरियंस है, उसमें अभी तक जो हमारी एकेडमिया है उसमें जो लीडरशिप है उसको अभी तक स्टार्टअप इकोसिस्टम की इम्पोर्टेंस नहीं पता चल सकी, वो उसको रियलाइज़ नहीं कर सके कि how critical it is. और अगर होता भी है, मतलब अगर जो इंक्यूबेशन के लेवल की जो टीम है वो उनकी कैपेसिटी बिल्ड करते हुए लीडरशिप की दो तीन साल गुजर जाते हैं, चार साल के बाद लीडरशिप चेंज हो जाती है, फिर जब नई लीडरशिप आती है उसको दोबारा से बताना पड़ता है, <laughs> तो तो वो उसी सर्कल के अंदर जो है वो घूम रही है। तो नॉर्मली ये जो टीम्स हैं इंक्यूबेशन की, वो लीडरशिप की कैपेसिटी बिल्ड कर रहे हैं पिछले दस साल से, ठीक है। तो वो एक बड़ा स्ट्रेट जो है वो चैलेंज है। अब प्राइवेट सेक्टर के अंदर फिर मैं ये कहता हूँ कि कुछ को वर्किंग स्पेसेस बन गई जो भी अपने आप को इंक्यूबेशन करते हैं, कुछ ट्रूली इंक्यूबेशन जो है वो बने, जिसमें जैसे एक्सट्रीम कॉमर्स है वो गए। ब्यूटी ये थी कि नॉर्मली वहाँ आप आइडिया के ऊपर दो सौ लोगों को, तीन सौ लोगों से आप फिल्टर करते थे और एक बंदे को सिलेक्ट करते थे। हमारे इंक्यूबेशन के अंदर हमने कहा कि भाई आप एट्थ ग्रेड में, नाइन्थ टेंथ में हैं, अनएम्प्लॉयड हैं, दो लाख की सैलरी ले रहे हैं, आप हाउस वाइफ हैं, आप आके इंक्यूबेशन में बैठ जाएं, आपका कोई फिल्ट्रेशन क्राइटेरिया नहीं है। जो दूसरे इनिशिएटिव हैं उनमें हमने बहुत टफ क्राइटेरिया रखा, बट इंक्यूबेशन में कोई क्राइटेरिया नहीं रखा। और हमने कहा आप इधर आएँ, बैठे हैं, लर्न कर रहे हो, जो इकोसिस्टम है उससे आपको सपोर्ट मिलेगी, ट्रेनिंग्स भी मिलेंगी, आपकी कैपेसिटी बिल्डिंग भी होगी, आपको यहाँ से बिजनेस भी मिलेगा, आपको क्लाइंट भी मिलेंगे, आपको टीम भी मिलेगी, और वो मिलती है। तो हमारे पास आठ शहरों के अंदर इंक्यूबेशन सेंटर्स हैं, जिसमें कराची, लाहौर, इस्लामाबाद और पेशावर क्लिप है, फिर मुल्तान, फैसलाबाद, रहीम यार खान और सियालकोट है। तो नॉर्मली हमने इंडस्ट्रियल एरियाज में कोशिश किया है कि हम अपने इंक्यूबेशन को बनाएं, लेकिन वहाँ बच्चे आ रहे हैं और सिनर्जीज क्रिएट हो रही हैं, तो वो छोटे छोटे बिजनेसेस करने के लिए तैयार हैं। एक्चुअली अगर आप देखें हमें तो हम लोग जो हैं वो फोकस करते हैं किचन इनकम पे, और वहाँ वो यूनिकॉर्न पे फोकस करते हैं। तो pakistan की आज अगर हमारी फिलोसफी के मुताबिक जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि जिस बच्चे का किचन इनकम का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा वो कल एसेट बनाने लग जाएगा, जो एसेट बना रहा है वो परसों इन्वेस्टमेंट्स करने लग जाएगा, और जो इन्वेस्टमेंट्स कर रहा है वो फिर एक इंस्टीट्यूशन भी बना लेगा। तो हम हमारे जो फाउंडर हैं सनी अली, उन्होंने खुद यूनिकॉर्न मतलब स्टार्टअप्स के अंदर उन्होंने बड़ी ह्यूज इन्वेस्टमेंट्स की हुई हैं इंटरनेशनली। लेकिन वो ये कहते हैं कि हमारा बच्चा जब उस लेवल पे आ जाएगा ना, जब उसका पेट भरा हुआ होगा और उसके एसेट्स मौजूद होंगे, फिर जब वो स्टार्टअप्स के बारे में सोचेगा तो वो सही सोचेगा।
बिल्कुल सही। अच्छा डॉक्टर साहब, हमें ये बताएं, इससे आगे अगर बात को लेके चलें तो एक है ई कॉमर्स इंक्यूबेटर और एक है टेक इंक्यूबेटर, तो आप क्या समझते हैं इनमें क्या डिफरेंस और क्या स्कोप है इसमें pakistan में? जो हम अक्सर हम बात, आप सिलिकॉन वैली की भी बात करते हैं, तो इसमें pakistan में आपको किस तरह इस तरह डिफरेंस नजर आता है?
अच्छा, बड़ा इंटरेस्टिंग है, आ, जो टेक इंक्यूबेशन है ना, they are inspired from Silicon Valley, और वो जिन मेथडोलॉजीज को और मॉडल्स को फॉलो कर रहे हैं वो भी इन्फ्लुएंस्ड हैं सिलिकॉन वैली से। सिलिकॉन वैली ने आइडिया पे फोकस किया, लेकिन हमें ये अंडरस्टैंड करना बड़ा ज़रूरी है कि सिलिकॉन वैली ने उन आइडियाज़ को जब फोकस करी थी तो वो ग्लोबल आइडियाज़ पे नहीं फोकस करी थी, वो नेशनल आइडियाज़ पे फोकस करी थी। उन्होंने ये देखा कि अमेरिका में किस चीज़ की ज़रूरत है, जब वो अमेरिका में सक्सेसफुल हो गए तो वो ग्लोबली मूव हो गए। हम लोग जब फोकस करते हैं तो हम अपनी इंडिजिनस नीड्स को देखे बगैर हम ग्लोबल अपॉर्चुनिटीज को या सिलिकॉन वैली से इन्फ्लुएंस होकर कर रहे होते हैं। तो बहुत से आइडियाज जो प्रपोज किए जाते हैं वो अपनी सोशो इकोनॉमिक कंडीशन की वजह या या उस एक्सपर्टीज के ना होने की वजह से pakistan के अंदर वर्केबल नहीं होते। This is our stance और जो डाटा है वो भी करता है। जो कि ई कॉमर्स इंक्यूबेशन है उसमें क्योंकि आपने इनोवेट नहीं करना, आपने बिजनेस डेवलप करना। इनोवेशन भी है, प्रोडक्ट के ऊपर है, आर एन डी है, बट अगेन वो इकोसिस्टम से डेवलप होती है। अगर देखें ना, सिलिकॉन, हम सिलिकॉन वैली की बात करते हैं, सिलिकॉन वैली तीन वजह से सक्सेसफुल हुआ और दुनिया में बड़ी दफ़ा उसको रेप्लिकेट करने की कोशिश की और वो नहीं हो पाया। एक तो ये था कि वहाँ इन्वेस्टर मौजूद था। अगर आप आइडिया को पिच करते थे और आप कहते थे कि ये वन बिलियन डॉलर का आइडिया है और अगर इन्वेस्टर को वो कन्विंस हो जाता था तो वो आपको वन बिलियन डॉलर दे देता था विद इन फाइव मिनट। दूसरा, वहाँ इवन इन टू थाउजेंड की जो फिगर्स हैं उसके मुताबिक तकरीबन ट्वेंटी फोर हंड्रेड लोग डेली बेसिस पे एक ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में जाते थे, because या तो वो नया स्टार्टअप्स करते थे, वो कर सकते थे। तो किसी को भी अगर क्लिक करता था कि मैं ये कर सकता हूँ और मुझे जो एम्प्लॉयर है वो सही रेट्स नहीं दे रहा, या मेरा आइडिया जो है मल्टी मिलियनियर आइडिया है, या मैं इससे ज़्यादा अर्न कर सकता हूँ, और अगर उसका एम्प्लॉयर कन्विंस नहीं होता था तो वो कर लेता था। तो वो दूसरा उसका स्ट्रेंथ थी। तीसरी ये स्ट्रेंथ थी कि वो लोग जो हैं अपने ऑफिस के नीचे ढाबों पे बैठते थे और किसी की क्या एक्सपर्टीज थी, किसी की एक्सपर्टीज थी, और जब वो गपशप करते थे, खाना शाना खाते थे, चाय शाय पीते थे, तो वो आपस में डिस्कस करते थे हम तो ये कर रहे हैं, दूसरे कहते थे हम तो ये कर रहे हैं। तो होता ये था कि जब ये कहते थे कि हम ये कर रहे हैं तो उसके बाद कोई नई चीज़ इनोवेट हो जाती थी। जैसे हम ये कहते हैं कि there is always innovation at the blend of two different disciplines. तो एक्चुअली मल्टीपल बैकग्राउंड्स के लोग आए, मिले, उन्होंने एक नई चीज़ जो है वो इनोवेट करने लगे। आई बी एम देख लें, उन्होंने पहला पी सी बनाया तो उसकी स्पेसिफिकेशन उन्होंने पूरे सिलिकॉन वैली में स्प्रेड कर दी कि कॉम्पिटिशन और बढ़े। So similarly e commerce industry में समहाउ ऐसा हुआ कि जो ट्रेनिंग्स थी रादर देन वो वो शुरू यही हुआ कि अगर उसके कॉन्सेप्ट को देखें कि जब बिजनेस pakistan में अमेज़न बैन था तो एक्सट्रीम कॉमर्स ने क्या किया कि उन्होंने पूरी दुनिया में रोड शोज किए, पाकिस्तानी डायस्पोरा को इकट्ठा किया, उनको कहा कि आप पाकिस्तानी जो pakistan में मौजूद हैं उनसे कोलैबोरेट करें, आप इन्वेस्टमेंट्स करें और अपने अकाउंट्स क्रिएट करें, हम उनकी कैपेसिटी बिल्ड करते हैं जो pakistan में लोग मौजूद हैं, और आप उनके साथ पार्टनरशिप्स करें और अपना बिजनेस को सक्सेसफुल करें। और ख़ुद भी इन्वेस्टमेंट्स की मिलियन डॉलर की, उससे रिजल्ट्स आना शुरू हो गए, सक्सेस आना शुरू हो गई, लोगों के पास पैसा आना शुरू हो गया, कॉन्फिडेंस बिल्ड हो गया। उस कॉन्फिडेंस की बेसिस के ऊपर अब जो वो पूरा इकोसिस्टम है, अगर हम Facebook की बात करें तो वो वन मिलियन से ऊपर का है।
जिसके अंदर तमाम के तमाम वो लोग जो ई कॉमर्स से इंटरेस्टेड हैं वो आ रहे हैं, एक दूसरे के साथ कोलैबोरेट कर रहे हैं, पार्टनर्स भी वहीं मिल रहे हैं, टीम्स भी वहीं डेवलप हो रही हैं। फिर मसला आया कैपेसिटी बिल्डिंग का, क्योंकि पैसा बहुत आ रहा था तो किसी के कोई भी तैयार नहीं था ट्रेनिंग्स देने के लिए। तो हमने क्या कर दिया कि रिकॉर्डेड ट्रेनिंग्स बनाई और वो रिकॉर्डेड ट्रेनिंग्स जो हैं उनको हमने लो कॉस्ट के ऊपर सेल करना शुरू कर दिया। अब जब यूथ है, उन्होंने कहा हम तो ये भी अफोर्ड नहीं कर सकते, तो फिर हमने क्या किया कि उसको अपना सी एस आर इनिशिएटिव बना दिया। Although it was our cash cow, लेकिन जब वो सी एस आर इनिशिएटिव बनाया तो वो तमाम बच्चे जो आ, किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स थे या तमाम फीमेल थी या वो लोग जो एटी थाउजेंड से कम मंथली सैलरी अर्न कर रहे थे, उनके लिए ये फ्री हो गई। हम इसको कहते हैं वीडियो बूट कैंप। अच्छा, इस वीडियो बूट कैंप के अंदर एक सौ पचास ऐसी स्किल्स हैं जिससे बंदा ऑनलाइन जाके पैसे अर्न कर सकता सीख के। तो अब ये हुआ है कि पौने दो लाख ऐसे लोग हैं जिनकी कैपेसिटी बिल्ड हो चुकी है और वो somehow in one way other online जो है वो पैसा कमा रहे हैं। और हमारे पास at a time active users जो हैं वो पैंतीस हज़ार होते हैं।
अच्छा, तो डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि मुस्तकबिल में आप क्या चैलेंजेस देख रहे हैं और स्कोप क्या है? फाइनल ये आखिरी सवाल मैं आपसे करूंगा ताकि हमारे व्यूअर्स को थोड़ी इसको डिस्कशन को जो है वो कंक्लूड करें कि क्या चैलेंजेस क्या हैं और, और इसको कैसे कोप अप कर सकते हैं in terms of e commerce और ये इन टर्म्स ऑफ जो स्टार्टअप्स है इसको, क्योंकि ये बड़ी इंपॉर्टेंट है लोगों को सक इन करना। जिस तरह आपने लेबर इश्यूज का बताया, Human Resource का आपने बताया कि हमारे लिए चैलेंजेस है, तो काइंडली जरा आखिर में हमें ये भी बताएं।
देखें चीमा साहब, एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम ये देखें कि ग्लोबल अपॉर्चुनिटी है या नहीं है। बिल गेट्स से एक दफ़ा किसी ने पूछा था, what is your reason of success to be the richest person on the face of the earth? तो he said that I was at the right time at the right place. So क्या हमें ये देखना है कि as a Pakistani nation either we are at the right time at the right place or not. So देखें, टू थाउजेंड के अंदर पाकिस्तानी जो लेबर थी it was more expensive as compare to China, India and Bangladesh. Now we are cheaper than China, cheaper than India, cheaper than Bangladesh. तो हम कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें हम इंटरनेशनल बिजनेस करते हैं या इन्वेस्टमेंट्स करते हैं या फ्रीलांसिंग करते हैं जहाँ dollars के अंदर रेट्स ग्लोबली कंपेटिटिव एनवायरनमेंट में लेते हैं, तो वहाँ आ, हम लो प्राइस के ऊपर बीट कर सकते हैं अपने कंपेटिटर्स को। क्योंकि दुनिया में अगर आपने बिजनेस करना है तो दो ब्रॉडली दो चीज़ों पे करते हैं आप, लो कॉस्ट पे और हाई वैल्यू पे। हमारे पास कंट्रीज की एग्जांपल्स मौजूद हैं, China, Japan and X Y. अब आ जाते हैं हाई वैल्यू। अगर हाई वैल्यू की बात करते हैं तो वो इकोसिस्टम मौजूद है जहां जो दुनिया में अभी तक ई कॉमर्स में नहीं है, जहां लोग कोलैबोरेट कर रहे हैं और पार्टनरशिप हो रही है। एक चीज़ जो थ्रेट है जिसकी तरफ अभी आपने जिक्र किया, जो हमें नजर आता है, वो है वैल्यूज का।
क्योंकि वो जितने भी लोग आ रहे हैं वो इसी सोसाइटी से आ रहे हैं और उनका वो बिजनेस एक्यूमेन नहीं है। टेक्निकल नॉलेज आ गया, बिजनेस करना भी आ गया, बट सम how क्योंकि वो टेम्पटेशन होती है ज़्यादा पैसा आने की, तो वो जो कमिटमेंट्स हैं, क्योंकि आप पॉपुलर होते हैं और बिजनेस आना शुरू हो जाता है, आप कमिटमेंट्स को पूरा नहीं कर पाते, तो कहीं ना कहीं, मैं ये तो नहीं कहता आप चीट करते हैं और कहीं वो कर भी पाते हैं, लेकिन आप मिसकम्युनिकेट कर रहे होते हैं या आप अपनी कमिटमेंट्स को पूरा नहीं कर रहे होते। तो वो मुझे एक थ्रेट लगता है कि जब अपने आपने ग्लोबली कम्पीट करना है तो you have to compete on the values. तो वो एक जो वैल्यूज हैं वो बड़ा है। अच्छा, ग्लोबल अपॉर्चुनिटी है या नहीं है? आज six trillion U S dollars की ई कॉमर्स है globally. As per some estimates by twenty thirty it will become जो है एटी परसेंट। आज ये ट्वेंटी परसेंट है, by twenty thirty it will become eighty percent. तो एटी परसेंट ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट एटी परसेंट हो जाएगा। तो अगर हमने इस अपॉर्चुनिटी को ग्रास्प कर लिया तो हमारे पास dozens of millions of Pakistanis भी अगर ई कॉमर्स के अंदर आए तो उसकी अपॉर्चुनिटी नहीं खत्म होने वाली, अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी। इकोसिस्टम में जितना ज़्यादा Human Resource इंजेक्ट इन होगी उतनी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट बनेगी, उतना ज़्यादा अच्छा Human Resource निकलेगा और वो ग्लोबली इतना ही ज़्यादा कम्पीट कर सकता है। अच्छा, दूसरी एक अपॉर्चुनिटी कि मतलब I T के हवाले से है pakistan में। अब देखें, इंडिया बहुत आगे चला गया I T के अंदर, लेकिन अभी भी इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज ऐसी फील्ड है जो अभी इमर्ज हो रही है। और अगर आप यू के को देखें तो यू के की जो एवरेज एज है वो फोर्टी थ्री इयर्स है, pakistan की एवरेज एज ट्वेंटी थ्री years है। तो youth is sitting in Pakistan. Canada में, अमेरिका में भी अगर कोई बंदा डॉक्टर बना दो हज़ार बारह में ना, तो वो कहता है यार अब मैंने इमर्जिंग टेक्नोलॉजी से काम नहीं करना, because बहुत टाइम, एनर्जी, रिसोर्सेज चाहिए और वो बिल्कुल नई टेक्नोलॉजी। तो वो लोग जो I T में पुराने थे वो भी अब कोप नहीं कर पा रहे इन नई चीज़ों से। लेकिन अगर pakistan आज इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज पे फोकस करने लग जाता है, आई ओ टी के ऊपर, मेटावर्स के ऊपर, ब्लॉकचेन के ऊपर, ए आई के ऊपर, मशीन लर्निंग के ऊपर, तो हम जो हैं वो ग्लोबली कम्पीट कर सकते हैं and we can globally compete with the countries like India. So ये है कि हम राइट टाइम पे राइट डिसीजंस लें और पोजिशनिंग करें और इन इकोसिस्टम को स्ट्रेंथन करें, तो मुझे लगता है कि वो चीज़ जो है वो चली जाएगी। एक लास्ट जो एक एलिमेंट ऑफ थ्रेट है वो ये है कि आ, मुझे लगता है कि राइटली इन्वेस्टमेंट्स नहीं हो रही कैपेसिटी बिल्डिंग पे, क्योंकि जो भी क्लेम कर रहे हैं कि हमें ये ट्रेनिंग करवानी आती है, वो सारा का सारा फंड वहाँ जा रहा है। और नॉर्मली बहुत से ऐसी कंपनीज हैं जो सिर्फ सिर्फ प्रोजेक्ट लेने के लिए वो ट्रेनिंग्स ऑफर कर रही हैं और मार्केट में उनको जो भी Human Resource मिल रही है, बेशक वो कॉम्पिटेंट नहीं है, उसको भी कर रही हैं। तो उसकी वजह से एक तो गलत क्वालिटी आ रही है और उसकी वजह से जो हमारी जो स्पीड है वो भी स्लो हो रही है।
क्योंकि क्वालिटी रिसोर्स नहीं प्रोड्यूस हो रही।
बिल्कुल ठीक है। Thank you very much doctor साहब। ये एक बड़ी लेंथी डिस्कशन है और इसके ऊपर बड़ा बोला जा सकता है। हम आपसे रिक्वेस्ट करते रहेंगे कि हम आप आएँ और हमारे व्यूअर्स को बताते रहें कि pakistan में स्टार्टअप इकोसिस्टम क्या है और इसमें हमें जिस तरह आज हमारी लर्निंग हुई, आइंदा भी जो चैलेंजेस हैं और जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, हम उस पर बात करते रहेंगे ताकि पता चलते रहे कि हम कहाँ खड़े हैं और दुनिया कहाँ खड़ी है। Thank you very much Professor Doctor Gulfam साहब।